नमस्कार, डीवी नियूस की खास खबरों में आपका स्वागत है। लाडली बाने योजना में हर महीने 1000 रुपए प्राप्त करनी के लिए तलाकशोदा और विद्वा महिलाओं को भी विवाहित वनना पड़ा। आपको बता दें आधार और समगर आईडी लेकर आविदन कराने पहुंची महिला, विद्वा और तलाकशोदा महिलाओं के आविदन पोचल स्विकार ही नहीं कर रहा था। उसमें केवल विवाहित और आविवाहित का ही विकल्प दिया हुआ था। योजना का लाव केवल विवाहित महिलाओं को ही दिया जाना है बोपाल जिले में 3,8,308 आविदन आए हैं। इन में से करीब 25,000 महिलाएं ऐसी हैं जिनके आधार या समगर आईडी में पिता का नाम दर्ज था और उनका आविदन स्विक्रित नहीं हो रहा था। ऐसी महिलाओं को दस्तवेजों में पिता की जगें पती का नाम जुड़वाना पड़ा। तब कहीं उनके आविदन स्विकार हो पाए। दरसल पोटल पर फॉर्म भरते समय केवल वे आविदन स्विकार हो रहे थे जिन में पती का नाम दर्ज था। ऐसे में उन तलाक्षुदा और विद्वा महिलाओं को दिक्कते आएं जिनके दस्तवेजों में पिता का नाम दर्ज था। कर दो कि दो आए एंगिदन स्विकार हो रहे जिनके नाम दर्ज